भारतीय जनता पार्टी ने हमेशा फूट डालो, राज करो राजनीति के सिद्धांत पर ही काम किया है। जब उन्हें लग रहा है कि महाविकास आघाड़ी बहुमत से जीतने जा रही है महाराष्ट्र, और महाराष्ट्र के बाद जो दिल्ली पर असर होगा वो उनको भी एहसास है, इसलिए ये बौखलाए हुए लोग हैं, डरे हुए लोग हैं और ये लगातार धर्म के नाम पर लोगों को बांटना चाहते हैं। योगी के बटेंगे कटेंगे हिंदू मुसलमान को उत्तर प्रदेश की जनता नकार चुकी है। जिसको उत्तर प्रदेश की जनता नहीं सुनना चाहती उसका, उसको महाराष्ट्र में क्या स्वीकार्यता मिलेगी? नफरत की राजनीति को इस देश ने नकारा है और ये देश इस नफरत की राजनीति को नकारेगा और महाराष्ट्र के अंदर महाविकास आघाड़ी की सरकार बनाए। नवाब मलिक ने जो घड़ी शरद पवार साहब से चुराने वालों का साथ दिया है, उसका सेल निकालने का काम अणुशक्ति नगर की जनता करेगी। जो लहर है वो महाविकास आघाड़ी की है और सभी दल मिल करके एक साथ चुनाव लड़ रहे हैं। भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ, इस नफरत की विचारधारा के खिलाफ एकजुटता है महाविकास आघाड़ी की और माहौल बहुत पॉजिटिव है।
लेकिन आ, क्या लग रहा है आपको जिस तरीके से महायुति जो बीजेपी गठबंधन है वहाँ से बयानबाजी हो रही है लगातार धर्म के ऊपर, क्या धर्म या जो डेवलपमेंट के या विकास के जो इश्यूज हैं वो उनमें टकराव है?
देखिए, धर्म एक अलग चीज़ है और विकास एक अलग चीज़ है। धर्म हमारी निजी आस्था का विषय है, विकास राजनीति का विषय है कि आप कोई राजनेता को अगर कोई व्यक्ति चुन करके भेजता है, अपना वोट देता है, तो उसकी इच्छा यही होती है कि हम ऐसे व्यक्ति को जिता के भेजें जो अपने क्षेत्र में विकास की बात करे, रोज़गार की बात करे, नौजवानों की बात करे, महिलाओं की बात करे, पेंशन की बात करे, बिजली की बात करे, ना कि धर्म की। अब भारतीय जनता पार्टी जिस तरह के बयान दे रही है वो साफ तौर पर भारतीय जनता पार्टी ने हमेशा फूट डालो राज करो राजनीति के सिद्धांत पर ही काम किया है। जब उन्हें लग रहा है कि महाविकास आघाड़ी बहुमत से जीतने जा रही है महाराष्ट्र, और महाराष्ट्र के बाद जो दिल्ली पर असर होगा वो उनको भी एहसास है, इसलिए ये बौखलाए हुए लोग हैं, डरे हुए लोग हैं और ये लगातार धर्म के नाम पर लोगों को बांटना चाहते हैं। लेकिन आ, पूरे देश ने मन बना लिया है कि अब हम बटेंगे नहीं, जुड़ेंगे और जीतेंगे।
ये तो योगी जी का नारा है, बटेंगे तो कटेंगे।
तो वो बटेंगे कटेंगे ना, हम कह रहे हैं जुड़ेंगे और जीतेंगे।
तो क्या लग रहा है यूपी यूपी के सीएम आके लगातार जिस तरीके से सांप्रदायिक बयान दे रहे हैं कि बटेंगे तो कटेंगे, और प्रधानमंत्री कहते हैं कि महाविकास अघाड़ी या इंडिया गठबंधन में ऐसे लोग हैं जो आपकी रोटी बेटी कपड़ा मकान सब छीन लेंगे और एक खास तबका है उसको दे देंगे।
आ, दो चीज़ें हैं। एक तो जिनकी बात आप हमारे उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी की बात कर रहे हैं, तो उनको तो 2024 में यूपी की जनता ने नकार दिया। महागठबंधन को जिस तरह से तिरालीस सीटें मिली, इंडिया अलायंस को जो तिरालीस सीटें मिली, तो योगी के बटेंगे कटेंगे हिंदू मुसलमान को उत्तर प्रदेश की जनता नकार चुकी है। जिसको उत्तर प्रदेश की जनता नहीं सुनना चाहती उसका, उसको महाराष्ट्र में क्या स्वीकार्यता मिलेगी? ये तो बहुत ही सामाजिक रूप से जागृत लोगों की धरती है, तो यहाँ पर योगी जी की तो कोई बात नहीं सुनने जा रहा। रही बात नरेंद्र मोदी की, जब उन्होंने इस तरह की बयानबाजी उत्तर प्रदेश के लोकसभा और पूरे देश में जब लोकसभा चुनाव चल रहा था तब उत्तर प्रदेश से शुरू करी, तब वो दो बैसाखी पर आ गए। एक टीडीपी की बैसाखी है और एक जेडीयू की बैसाखी है, और वो महाराष्ट्र में जिस तरह की बात कर रहे हैं उनकी ये दोनों बैसाखी खींचने का काम भी महाविकास आघाड़ी करेगी।
महाविकास अघाड़ी करेंगी, लेकिन यहाँ के एक लोकल नेता है राज ठाकरे, वो कह रहे हैं कि अगर मेरी सरकार बनती है तो हम मस्जिदों से लाउड स्पीकर उतरवा देंगे। वही फिर से जो धार्मिक इश्यूज़ पर चुनाव लड़ने की बात होती है।
देखिए, अब वो लोकल लीडर हैं, लोकल लीडर्स क्या कह रहे हैं, एक दो जगह पर उनका हो सकता है असर हो, अगर वो कहीं कुछ कह रहे हो तो मुझे लगता है कि नफ़रत की राजनीति को इस देश ने नकारा है और ये देश इस नफ़रत की राजनीति को नकारेगा और महाराष्ट्र के अंदर महाविकास अघाड़ी की सरकार बनाएगा।
लेकिन अभी तक जिस सीट पर हम हैं अनुशक्ति नगर में, नवाब मलिक जो थे वो पहले इंडिया अलायंस का हिस्सा हुआ करते थे, जो शरद पवार एनसीपी के आ, आ, पार्टी के मिनिस्टर भी रहे हैं वो, लेकिन अब उन्हीं के खिलाफ आप लोग लड़ रहे हैं, चुनाव प्रचार कर रहे हैं।
नवाब मलिक ने जो घड़ी शरद पवार साहब से चुराने वालों का साथ दिया है, उसका सेल निकालने का काम अणुशक्ति नगर की जनता करेगी। इस बार तुतारी वाले मानुष पर वोट करके और यहाँ पर इंडिया अलायंस को जिताएगी, फहद अहमद को जिताएगी और हम सारे लोग मिल करके, अखिलेश यादव जी ने फहद अहमद को समर्थन दिया है, राहुल गांधी जी ने दिया है, शरद पवार जी ने दिया, उद्धव ठाकरे जी ने दिया, तो सबका प्रत्याशी फहद है। इस नफरत की राजनीति के खिलाफ हमारा प्रत्याशी फहद है।
लेकिन कह तो रहे हैं कि असली एनसीपी असली क्या कहते हैं शिवसेना वो महायुति के साथ है।
कहने और करने में बहुत अंतर होता है, ये तो जनता बताएगी। जब परिणाम आएंगे तेईस तारीख को तो महाविकास आघाड़ी के साथ जिस तरह से जनता का समर्थन मिल रहा है, चाहे वो शिवसेना हो, चाहे वो आपका शरद पवार साहब की पार्टी हो, एनसीपी हो, सभी लोगों को जो समर्थन मिल रहा है, अपार प्रेम इसने जो जनता से मिल रहा है भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ, उसका परिणाम तेईस तारीख को आएगा और महाविकास आघाड़ी की सरकार बनेगी।
नवाब मलिक का भी एक बयान आता है फहद के खिलाफ, वो आरोप लगाते हैं कि फहद जो है अबू आसिम के जो चेले हैं और जो ड्रग्स को कंट्रोल करने के लिए ही उन्होंने अनुशक्ति नगर में फहद को भेज दिया है। इस पर क्या कहेंगे?
तो फहद तो नशे के खिलाफ है और नशे के खिलाफ लड़ेगा और जीत करके आएगा तो इसको एकदम ख़त्म करेगा। यहाँ पे अणुशक्ति नगर में जो नशे की समस्या बहुत तेज़ी से बढ़ रही है, लोग बता रहे हैं कि कई कई परिवारों के बच्चे इसमें इन्वॉल्व हो गए हैं, इसका शिकार होते जा रहे हैं, तो उसके खिलाफ तो फहद की लड़ाई है। फहद लड़ेगा और जीतेगा और अबू आसिम साहब भी नवाब मलिक को हरा करके जीत करके आएंगे। तो महागठबंधन महाविकास आघाड़ी की सरकार बनने जा रही है।